हेलो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ प्रश्नावली आठ दशमलव एक राशियों की तुलना। तो राशियों की तुलना के अंतर्गत आज हम बात करेंगे अनुपात और प्रतिशत के बारे में। अनुपात क्या होता है? अनुपात का मतलब है दो राशियों की तुलना। अनुपात होता है दो राशियों की तुलना। जैसे हमारे पास अनुपात है दो अनुपात पाँच, तो यहाँ पर ये दो राशियों के आपस में तुलना की हुई है। अगर एक राशि दो है तो दूसरी क्या है, पाँच। तो इन प्रकार दो राशियों में ये अनुपात है, जिसे हम दो अनुपात पाँच कहेंगे, या इसे हम लिख सकते हैं दो बटा पाँच। दूसरी बात, अनुपात सदैव समान राशियों में होता है। अनुपात हमेशा एक समान राशियों में होगा। इसका मतलब समझें, जैसे हमें अनुपात निकालना है किलोग्राम में, तो दोनों ही राशि किलोग्राम में होनी चाहिए, यानी किलोग्राम का अनुपात किलोग्राम से होगा, ग्राम का अनुपात ग्राम से होगा, घंटे का अनुपात घंटे से होगा और मिनट का अनुपात मिनट से होगा। यानी कि जो अनुपात है वो समान राशियों में होगा। हम ग्राम का अनुपात निकालेंगे किलोग्राम से, तो हमें पहले दोनों राशियों को एक समान करना पड़ेगा। अब बात करते हैं हम प्रतिशत की। प्रतिशत का मतलब है सौ में से, ये इसका निशान है प्रतिशत का, सौ में से। प्रतिशत का मतलब है सौ में से। जैसे हमें दिया है बीस प्रतिशत, तो यहाँ बीस प्रतिशत का मतलब है सौ में से बीस, सौ में से बीस। हमें अगर मान लो अनुपात दिया है तीन बटा पाँच, या ये कहें अनुपात हमारे पास है तीन अनुपात पाँच, तो तीन अनुपात पाँच को अगर हमें प्रतिशत में बदलना है तो हम गुणा करेंगे सौ से।
प्रतिशत अनुपात को अगर हमें बदलना है प्रतिशत में तो उसको हम गुणा करेंगे सौ से, और अगर हमें प्रतिशत को बदलना है अनुपात में, हमें प्रतिशत दिया हुआ है और उसको हमें अनुपात में बदलना है तो भाग करेंगे सौ से। ये आपने याद रखना है। अगर अनुपात दिया हुआ है उसको प्रतिशत में बदलना है तो हम गुणा करेंगे सौ से, और अगर प्रतिशत दिया हुआ है उसे बदलना है अनुपात में तो भाग करेंगे सौ से। तो ये अनुपात और प्रतिशत के बारे में है। अब हम करते हैं एक्सरसाइज प्रश्नावली आठ दशमलव एक। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए पार्ट है, एक साइकिल की पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की गति का एक स्कूटर की तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से। तो यहाँ हमें साइकिल और स्कूटर की गति का अनुपात बताना है, तो इसको हल करेंगे। हमें अनुपात बताना है साइकिल की गति का स्कूटर की गति से, अनुपात स्कूटर की गति से अनुपात है वो क्या होगा। अब यहाँ पर हमारे पास जो राशि है वो दोनों ही समान है, ये भी किलोमीटर प्रति घंटा में है और ये भी किलोमीटर प्रति घंटा में है। तो यहाँ पर अनुपात हो जाएगा, साइकिल की जो गति है उसका वो है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और जो स्कूटर की गति है वो है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो इनका अनुपात हो जाएगा पंद्रह अनुपात तीस, या इसको हम लिख सकते हैं पंद्रह बटे तीस। इसको हल करेंगे तो यह आ जाएगा एक बटा दो, पंद्रह से काटने पर एक बटा दो, या ये लिख सकते हैं कि अनुपात होगा एक अनुपात दो, एक अनुपात दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर दो बी पार्ट, पाँच मीटर का दस किलोमीटर से। यहाँ पर जो राशियाँ हैं वो अलग अलग हैं, ये है मीटर में और ये है किलोमीटर में। जो हमेशा अनुपात होता है वो समान राशियों में होता है। तो यहाँ पर हम पहले इन दोनों को एक जैसा बनाएंगे, या तो मीटर को बदलेंगे किलोमीटर में या किलोमीटर को बदलेंगे मीटर में। एक किलोमीटर बराबर होता है हजार मीटर, इसको हम बदलेंगे तो दस किलोमीटर है वो हो जाएगा हजार गुणा दस, दस हजार मीटर। अब अनुपात निकालेंगे हम पाँच मीटर का दस हजार मीटर से, क्योंकि दस किलोमीटर में दस हजार मीटर होते हैं। तो पाँच बटे अनुपात हो जाएगा पाँच बटे दस हजार, ये आएगा कटने के बाद एक अनुपात दो हजार, एक अनुपात दो हजार। सी पार्ट है पचास पैसे का पाँच रुपये से। यहाँ पर दो राशियाँ, एक पैसे में है और एक रुपये में है, दोनों अलग अलग है। दोनों राशियों को पहले एक जैसा करेंगे, दोनों को हम पैसे में बदलेंगे। हमें पता है कि एक रुपया बराबर सौ पैसे, हमें दे रखे पाँच रुपये, तो पाँच रुपये बराबर हो जाएगा सौ गुणा पाँच, पाँच सौ पैसे। अब हम अनुपात निकालेंगे पचास पैसे का पाँच सौ पैसे से, पचास का अनुपात पाँच सौ से, तो ये हमारा अनुपात आएगा। इसको हम लिख सकते हैं पचास बटे पाँच सौ, ये हो जाएगा पाँच से कटने पर एक बटा दस, या लिख सकते हैं अनुपात एक अनुपात दस, तो हमारा अनुपात हो जाएगा एक अनुपात दस, ये हमारा आंसर होगा। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित अनुपातों को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। यहाँ पर हमें अनुपात दिए हुए हैं, उनको हमें प्रतिशत में बदलना है। तो मैंने बताया था कि अगर अनुपात को प्रतिशत में बदलना हो तो उसको सौ से गुणा किया जाता है। तो पहला पार्ट है तीन अनुपात चार, तीन अनुपात चार, इसको हम लिख सकते हैं तीन बटा चार। प्रतिशत में बदलने के लिए गुणा सौ, सौ से गुणा करेंगे तो ये हमारे पास कट जाएगा चार से पच्चीस आएगा और तीन गुणा पच्चीस बराबर हो जाएगा पिचहत्तर प्रतिशत। इसी प्रकार बी पार्ट है दो बटा तीन, दो अनुपात तीन को लिख सकते हैं दो बटा तीन, क्योंकि ये दो राशियों की तुलना है, गुणा सौ, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा, इसको हम काटेंगे, तीन से नहीं कटेगा, गुणा करेंगे सौ गुणा दो, दो सौ बटे तीन, भाग देंगे इसको तीन से, ये आएगा हमारे पास तीन का अठारह, दो छियासठ सही दो बटा तीन, ये इसका आंसर हो जाएगा दो सौ को तीन से भाग देने पर। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तीन है, पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं, कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं। हमें जो अनु प्रतिशत दे रखा है वो दे रखा है अच्छे बच्चों का, और हमें बताना है कितने प्रतिशत बच्चे, कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं। तो इसको हल करेंगे। कुल विद्यार्थी, सबसे पहले लिखेंगे कुल विद्यार्थी कितने हैं। जो कुल विद्यार्थी हैं वो है पच्चीस। अच्छे हैं जो विद्यार्थी गणित में अच्छे विद्यार्थी वो कितने हैं, बहत्तर प्रतिशत। अब बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं, हमें बताना है कितने अच्छे नहीं हैं। तो पहले हम निकालेंगे गणित में अच्छे नहीं हैं, जो विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं उनका प्रतिशत निकालेंगे पहले, वो कितना होगा। कुल होता है सौ प्रतिशत, सौ में से बहत्तर प्रतिशत गणित में अच्छे हैं तो कितने अच्छे नहीं हैं, सौ घटा बहत्तर, ये आ जाएगा अट्ठाईस प्रतिशत। बहत्तर प्रतिशत अच्छे हैं तो कितने प्रतिशत अच्छे नहीं हैं, अट्ठाईस। सौ में से बहत्तर घटाएंगे, अट्ठाईस प्रतिशत जो विद्यार्थी हैं वो गणित में अच्छे नहीं हैं। हमें बताना है कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं, तो अट्ठाईस प्रतिशत अच्छे नहीं हैं। विद्यार्थियों की संख्या निकालनी है हमें, क्योंकि हमें जो आंसर देना है सवाल का वो प्रतिशत में नहीं देना है, हमें बताना है कितने विद्यार्थी अच्छे नहीं हैं पच्चीस में से। तो यहाँ पर लिखेंगे कुल विद्यार्थियों का अट्ठाईस प्रतिशत अच्छे नहीं हैं। तो हम निकालेंगे गणित में अच्छे नहीं हैं कितने, कुल है पच्चीस, पच्चीस का अट्ठाईस प्रतिशत, क्योंकि कुल में से बहत्तर प्रतिशत तो अच्छे हैं और अट्ठाईस प्रतिशत अच्छे नहीं हैं, तो पच्चीस का अट्ठाईस प्रतिशत विद्यार्थी ऐसे हैं जो गणित में अच्छे नहीं हैं। तो पच्चीस का अट्ठाईस प्रतिशत हो जाएगा गुणा अट्ठाईस बटे सौ। इसको हल करेंगे, पच्चीस से काट देंगे इसको, ये कटने के बाद आ जाएगा चार ऊपर है अट्ठाईस, नीचे है चार, अट्ठाईस को फिर चार से भाग देंगे सात, तो सात विद्यार्थी ऐसे हैं जो अच्छे नहीं हैं। ये हमारा आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है, एक फुटबॉल टीम ने कुल जितने मैच खेले उनमें से दस में जीत हासिल की। यदि उनकी जीत का प्रतिशत चालीस था तो उस टीम ने कुल कितने मैच खेले? तो यहाँ पर हमें कुल मैचों की संख्या बतानी है और हमें दिया हुआ है कि चालीस प्रतिशत में उन्होंने जीत हासिल की और वो जीत थी दस मैच के अंदर। तो हम मानेंगे कि माना कुल मैच खेले, जो हमें निकालना है उसको मान के चलेंगे, माना कुल मैच खेले बराबर एक्स के एक्स मैच कुल खेले गए। अब प्रश्न के अनुसार, प्रश्नानुसार यानी प्रश्न के अनुसार जो हमें प्रश्न में सवाल में दिया हुआ है उसके अनुसार जितने मैच खेले उनमें से दस में जीत हासिल की। एक्स मैच खेले, एक्स में से दस के अंदर उन्होंने जीत हासिल की और जीत का जो प्रतिशत था वो चालीस था। कहने का मतलब ये है कि एक्स मैचों में से एक्स का चालीस प्रतिशत जो एक्स कुल मैच थे उनमें से चालीस प्रतिशत मैच उन्होंने जीते। एक्स के चालीस प्रतिशत मैच उन्होंने जीते और वो जीत बराबर थी दस मैचों के। तो एक्स का चालीस प्रतिशत बराबर हो जाएगा दस, क्योंकि कुल मैचों में से चालीस प्रतिशत में उन्होंने जीत हासिल की और वो जीत थी उनकी कुल दस मैचों में। तो यहाँ से x का दस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत या ये कहें कि x गुणा चालीस बटे सौ, चालीस प्रतिशत का मतलब है चालीस बटे सौ बराबर दस। इसको हल करेंगे, दो से काटेंगे इसको, ये आपके पास आएगा x गुणा दो बटे पाँच बराबर दस। यहाँ से x का मान हो जाएगा दस गुणा दो बटा पाँच उधर जाएगा तो पलट जाएगा, दो बटा पाँच से पाँच बटा दो हो जाएगा, दो से इसको काट देंगे, पाँच गुणा पाँच पच्चीस, तो कुल मैच खेले गए थे पच्चीस। अतः कुल मैच खेले बराबर पच्चीस। पच्चीस कुल मैच खेले गए थे, जिसमें से दस मैच में उन्होंने जीत हासिल की और वो कुल मैचों का चालीस प्रतिशत था। प्रश्न संख्या पाँच है, यदि चमेली के पास अपने धन का पिचहत्तर प्रतिशत खर्च करने के बाद रुपये छह सौ बचे तो ज्ञात कीजिए कि उसके पास शुरू में कितने रुपए थे। तो यहाँ पर हमें ये बताना है कि चमेली के पास कितने रुपए थे। तो हम मान के चलेंगे कि माना चमेली के पास शुरू में रुपए थे, मान लिया हमने x के शुरू में उसके पास x रुपए थे। फिर उसने अपने कुल धन का यानी x रुपए में से पिचहत्तर प्रतिशत खर्च कर दिया और उसके पास छः सौ बच गए। जो हमें छः सौ दे रखे हैं वो बचत है, यहाँ पर ये खर्च है। तो हम बचत निकालेंगे, यहाँ पर कितने प्रतिशत उसने धन बचाया, प्रतिशत बचत। उसके पास कुल एक्स रुपए थे, पिचहत्तर प्रतिशत खर्च करने के बाद उसके पास कितने बचेंगे, पच्चीस प्रतिशत, क्योंकि अगर सौ में से पिचहत्तर उसने खर्च कर दिए तो उसके पास बचेंगे सौ घटा पिचहत्तर पच्चीस। तो उसने अगर पिचहत्तर प्रतिशत खर्च किए हैं तो उसके पास बचेंगे सौ घटा पिचहत्तर यानी कि पच्चीस प्रतिशत। पिचहत्तर प्रतिशत खर्च करने के बाद उसके पास बच जाएंगे पच्चीस प्रतिशत और ये पच्चीस प्रतिशत उसके पास बचे हुए रुपए हैं और वो दे रखे हमें छः सौ के बराबर कि छः सौ रुपये बचे। तो प्रश्नानुसार कुल धन का, कुल धन था उसके पास x, x का पच्चीस प्रतिशत यानी कुल धन का उसने पच्चीस प्रतिशत बचाया और वो किसके बराबर है, बचा हुआ धन छः सौ के बराबर। तो x का पच्चीस प्रतिशत बराबर है छः सौ। यहाँ से इसको हल करेंगे, x गुणा पच्चीस बटे सौ बराबर छः सौ। इसको हल करेंगे, बड़ा इजी है। इसको काटेंगे यहाँ से पच्चीस एक और ये चार पे, x गुणा एक बटा चार बराबर छः सौ। और यहाँ से हमारे पास x का मान हो जाएगा x बराबर ये चार इधर एक बटा चार गुणा में उधर जाएगा तो ये संख्या पलट जाएगी, छः सौ गुणा एक बटा चार से हो जाएगा चार बटा एक, तो छः सौ गुणा चार दो हज़ार चार सौ रुपये। अतः चमेली के पास शुरू में रुपये थे दो हज़ार चार सौ।
प्रश्न संख्या छः है, यदि किसी शहर में साठ प्रतिशत व्यक्ति क्रिकेट पसंद करते हैं, तीस प्रतिशत फुटबॉल पसंद करते हैं और शेष अन्य खेल पसंद करते हैं, तो ज्ञात कीजिए कि कितने प्रतिशत व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। यदि कुल व्यक्ति पचास लाख हैं तो प्रत्येक प्रकार के खेल को पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या ज्ञात कीजिए। प्रश्न बहुत लंबा है लेकिन मुश्किल नहीं है, इसको हम करेंगे बिल्कुल ही आसान तरीके से। तो इसमें हम सबसे पहले ये देख मानेंगे कि इसके अंदर देखेंगे कि कुल कितने प्रतिशत क्रिकेट और फुटबॉल को पसंद करते हैं और जो शेष बच जाएंगे वो अन्य खेल को पसंद करने वाले रह जाएंगे। तो हम इसमें निकालना सबसे पहले कितने प्रतिशत व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। मान लीजिए आपके पास कुल सौ रुपये हैं, आपने साठ रुपये किसी काम पे खर्च कर दिए, तीस रुपये कहीं खर्च कर दिए, तो शेष कितने रुपये आपके पास बचेंगे? तो सौ घटा साठ जमा तीस यानी सौ घटा नब्बे दस। तो वही है, यहाँ पर भी ऐसा ही करेंगे कि क्रिकेट पसंद करने वाले हैं साठ प्रतिशत, जो क्रिकेट को पसंद करते हैं वो हैं साठ प्रतिशत, फुटबॉल पसंद करने वाले हैं तीस प्रतिशत। अब शेष अन्य खेल पसंद करते हैं, अन्य खेल कोई भी हो सकता है, अन्य खेल पसंद करने वाले कितने बचेंगे? सौ प्रतिशत में से साठ क्रिकेट वाले हैं, तीस फुटबॉल वाले हैं, तो कुल हो गए साठ और तीस नब्बे, तो सौ घटा नब्बे तो ये आ जाएगा हमारे पास दस प्रतिशत, यानी कि दो दस प्रतिशत व्यक्ति हैं वो अन्य खेल पसंद करने वाले हैं। तो हमारा ये पहला पार्ट है इसका, ये क्वेश्चन का हो जाएगा कि कितने प्रतिशत व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। तो सौ घटा नब्बे यानी कि दस प्रतिशत व्यक्ति ऐसे हैं जो अन्य खेल क्रिकेट और फुटबॉल के अलावा पसंद करते हैं। प्रश्न को आगे पढ़ेंगे, यदि कुल व्यक्ति पचास लाख हैं, अब हमें कुल व्यक्ति दे रखा है कि शहर के अंदर जो कुल व्यक्ति हैं वो पचास लाख हैं, हमें बताना है अब कि प्रत्येक प्रकार के खेल को पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या क्या होगी। इन पचास लाख में से कितने व्यक्ति क्रिकेट पसंद करते हैं, कितने व्यक्ति फुटबॉल पसंद करते हैं और कितने व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। तो पहले हम निकालेंगे क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या। क्रिकेट पसंद करने वाले वालों की संख्या या वाले व्यक्तियों की संख्या, इसे भी लिख सकते हैं। ये बराबर होगा पचास लाख हमारे पास है, पचास लाख, इसका साठ प्रतिशत, साठ प्रतिशत, पचास लाख का साठ प्रतिशत का मतलब गुणा, तो पचास लाख गुणा साठ प्रतिशत यानी साठ बटे सौ, इसको काट देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा गुणा करने के बाद छः गुणा पाँच तीस, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच जीरो, तीस लाख। तो तीस लाख व्यक्ति ऐसे हैं जो क्रिकेट को पसंद करते हैं। इसके बाद हमें बताना है फुटबॉल पसंद करने वाले। फुटबॉल पसंद करने वाले हो जाएंगे पचास लाख का तीस प्रतिशत, तो गुणा तीस बटे सौ, ये आएगा आपके पास पंद्रह लाख, ये आंसर हो जाएगा। अब है अन्य खेल पसंद करने वाले, अन्य खेल का निकालेंगे। अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या वो है पचास लाख का दस प्रतिशत, इसका दस प्रतिशत का माने गुणा दस प्रतिशत यानी दस बटे सौ, इसको हल करेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा पाँच लाख। तो हमारे पास जोड़ के देखेंगे, हम अपने उत्तर की पड़ताल करेंगे। पाँच लाख हैं वो अन्य खेल वाले हैं और तीस लाख थे जो वो थे क्रिकेट वाले, कुल पैंतीस, और पंद्रह लाख थे फुटबॉल वाले, तो पैंतीस और पंद्रह पचास, कुल हो जाएंगे पचास लाख। तो हमारा आंसर है वो ठीक है। तो ये एक्सरसाइज यहाँ पे समाप्त होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।